Love आपको एक बॉन्ड देता है, प्यार आपको विश्वास देता है, प्यार आपको जीने की कला सिखाता है, प्यार आपको जिंदगी देता है। वो अटैचमेंट है। अफेक्शन हुआ तो लोग समझते हैं प्यार हो गया, वो प्यार नहीं। लोगों को लगता है कि चलो फीलिंग किसी के लिए थोड़ा सा जागी, प्यार हो गया, प्यार नहीं है। कोई अच्छा ब्यूटीफुल हैंडसम लग गया, प्यार हो गया, प्यार नहीं। तो ये मैनिया सवार ना होने पाए, नहीं तो फिर आपकी टोटल परतें, टोटल परत पे आपके परत लग जाएगी दिमागों पे और आप कोई फैसला नहीं ले पाओगे। तो प्यार आरज़ू है, प्यार जुस्तजू है, प्यार रास्ता है, जिंदगी का वास्ता है, प्यार खुशबू है, प्यार इत्मीनान है, प्यार सुकून है, प्यार ये जहान है, प्यार बंदगी है, प्यार जिंदगी है, प्यार एक इनायत, प्यार एक हिफाजत, प्यार एक मोहब्बत, प्यार एक समंदर, प्यार एक समंदर। प्यार, आज हम प्यार को समझेंगे। प्यार है क्या, जिस प्यार के पीछे ये पूरी दुनिया पागल है, दीवानी सी है। जहां भी देखो ये प्यार की बातें चलती है, जहां भी देखो ये प्यार के लम्हे गुनगुनाए जाते हैं, जहां भी देखो इंस्टा व्हाट्सएप कि I love you, I love you, I love you, जानू सोना बाबू, प्यार की बातें चलती। बहुत आराम से बात करेंगे, प्यार को समझेंगे। मैं लिखूंगा, समझाऊंगा प्यार क्या होता है उसको समझाऊंगा, प्यार कैसे शुरू हुआ उसको समझाऊंगा, प्यार कितने तरीके का है उसको भी समझाऊंगा। लेकिन सबसे पहले समझते हैं ये प्यार है क्या, ये प्यार क्या है। प्यार न होता तो इंसान सजदों में ना पड़ा होता, प्यार ना होता तो मंदिरों में पुजारी हाथ जोड़कर यूं ही पूजा में ना खड़ा होता, प्यार ना होता तो इंसानियत की कदर कोई नहीं जानता, प्यार ना होता तो माँ की ममता अपने बच्चे के लिए दौड़ती नहीं, प्यार ना होता तो आज जितने भी लोग क्रांति इस दुनिया में लाए हैं वो क्रांति नहीं करते, प्यार ना होता तो मदर टेरेसा इंसानियत के लिए, हिफाजत के लिए नहीं लड़ती, प्यार ना होता तो गांधी इस देश के लिए नहीं लड़ते, प्यार ना होता तो एपीजे अब्दुल कलाम इस देश को मिसाइल ना दिए होते, प्यार ना होता तो हमारे हुजूर इंसानियत के लिए नहीं लड़े होते, प्यार ना होता, प्यार ना होता तो गणेश जी इतना बड़ा हमें उपहार, इतना बड़ा एग्जाम्पल दे के ना जाते कि थिंक बिग। प्यार, प्यार, प्यार ना होता, प्यार ना होता तो क्या होता, प्यार ना होता तो क्या होता। प्यार है, प्यार का एग्जाम्पल हम ढूंढेंगे तो बहुत जगहों पे मिल जाएगा। प्यार का कुछ एग्जाम्पल इस तरीके से है कि मैं जामा मस्जिद में नमाज पढ़ के निकल रहा था, अचानक मेरे सामने एक बच्ची गिर जाती है और सामने से मैं देखता हूं उस बच्ची की मां दौड़ते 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 आती है सामने से। बच्ची हल्के से गिरी होती है, मां इतनी तेज से इतनी जोर से गिरती है कि उसके घुटने में चोट आती है, ब्लीडिंग, खून निकलता है उस घुटने से। फिर भी मां उठती है, बच्ची को पकड़ती है, सीने से लगा लेती है और कहती है मेरी बच्ची तो ठीक है कि नहीं है। ये मां की ममता, ये मां का प्यार है। प्यार ना होता तो मां की ममता नहीं नजर आती, प्यार ना होता तो पिता की मेहनत नहीं नजर आती, प्यार ना होता तो मैं अपने काम से इतनी मोहब्बत नहीं करता, प्यार ना होता तो लोग देश छोड़कर विदेश ना जाते अपने प्यार अपने परिवार के लिए कमाने। प्यार ना होता तो कुछ भी ना होता। प्यार मंजिल है, प्यार रास्ता है, प्यार एक जुस्तजू है, प्यार एक आरज़ू है, प्यार इत्मीनान है, प्यार एक सुकून है। प्यार ना होता तो आज हम आपस में कनेक्ट नहीं होते। तो प्यार बहुत जरूरी है। प्यार एक हिफाजत है, प्यार एक मुरव्वत है, प्यार एक मेहनत है, प्यार एक जुस्तजू है। प्यार, प्यार को समझना। लेकिन यही प्यार, जरा समझिएगा, इसी प्यार ने हीर रांझा की मोहब्बत को पूरी दुनिया में समर्पित किया, पूरी दुनिया को बताया। इसी प्यार ने मजनू को पत्थर खिलवाया, लैला ने बचाया। इसी प्यार ने जापान में एक इंसान को कुत्ता बना दिया अपनी महबूबा का, कि वह कुत्ता बन के घूम रहा है, उसको पट्टे से उसकी महबूबा चला रही है, क्योंकि उस महबूबा को क्या पसंद था? कुत्ता पसंद था। और उस महबूब ने अपनी महबूबा के लिए कुत्ता बन गया। तो सोचिए प्यार कहां तक गिरा सकता है, प्यार आपको क्या से क्या बना सकता है। प्यार होता है तो नींद और चैन निकल जाती है। प्यार होता है तो चिकन और पनीर भी आलू का कतरा लगता है। प्यार होता है तो उजाले में भी अंधेरा लगता है। प्यार होता है तो सामने अंधेरा सा नजर आता है। प्यार होता है तो माथे की तरफ एक दीवार सी बन जाती है। प्यार होता है तो अच्छे अच्छों को फर्श, अर्श से फर्श तक लाके गिरा देता है। प्यार का पागलपन इंसान को पागल कर देता है। प्यार का पागलपन इंसान को भटका देता है। प्यार का पागलपन इंसान को माजूर कर देता है। प्यार का पागलपन इंसान को मजबूर कर देता है। प्यार का पागलपन इंसान को इंसान से जुदा कर देता है। प्यार का पागलपन इंसान को अंधा कर देता है। प्यार का पागलपन उसके करियर को बर्बाद कर देता है। प्यार का पागलपन उसके बिजनेस को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय और स्पॉइल कर देता है। प्यार का पागलपन उसके रास्ते से उसको भटका देता है। प्यार का पागलपन उसे अपनी मंजिल को पाने नहीं देता। प्यार का पागलपन इंसान को पूरी तरीके से अंधा कर देता है। प्यार का पागलपन, प्यार मैं बोलूं या लब बोलूं या मोहब्बत बोलूं या इश्क बोलूं या जुनू बोलूं या प्रीत बोलूं या गीत बोलूं या सनम बोलूं, महबूब बोलूं कि महबूबा बोलूं, टेंडरनेस बोलूं, इंटीमेसी बोलूं, अफेक्शन बोलूं, एडमिरेशन बोलूं, अटैचमेंट बोलूं, इमोशन बोलूं, डेस्टिनेशन बोलूं, डिवोशन बोलूं, डिवोशन बोलूं, डायरेक्शन बोलूं, डायरेक्शन बोलूं, कि डेडिकेशन बोलूं, क्या बोलूं मैं प्यार को? प्यार को आंखें बोलूं, रोशनी बोलूं, प्यार को अंधापन बोलूं, प्यार को कान बोलूं या प्यार को बहरापन बोलूं, प्यार को जुबान बोलूं, प्यार को गूंगापन बोलूं, प्यार को पैर की लड़ख-, लड़खड़ाहट बोलूं या प्यार को एक लंगड़ापन बोलूं, प्यार को मजबूती बोलूं या प्यार को दिल की कमजोरी बोलूं, क्या बोलूं प्यार को मैं? मैं प्यार को क्या बोलूं? प्यार इनायत है, हिफाजत है, मरव-, मुरव्वत है, मरम्मत है, फिर भी प्यार के एडिक्शन में प्या-, लोग पागल हो जाते हैं, अपनी जिंदगी को बर्बाद कर देते हैं, अपने सुकून को त्याग देते हैं, अपनी रातों को, अपनी रातों को जो है कि पूरी तरीके से बर्बाद कर देते हैं। ये प्यार नहीं है। आइए प्यार को हम समझते हैं प्यार क्या है। आइए समझते हैं प्यार क्या है। इस लब के फुल फॉर्म को आप कुछ भी बना सकते हैं। इस लब को आप लोड, आपके माथे पे, आपके दिमाग पे, आपके मस्तिष्क पे लोड सा सवार हो जाता है। यह भी लब का मतलब हो सकता है। प्यार का मतलब लॉट्स ऑफ, बहुत ज्यादा हो सकता है। प्यार का मतलब लस्ट हो सकता है। प्यार का मतलब लवली, खूबसूरत हो सकता है। जैसे आप चाहें, जो चाहें आप वो सोच सकते हैं, वो समझ सकते हैं, उसके हिसाब से इस फुल फॉर्म को बना सकते हैं कि What is Love, प्यार क्या है। ओ, ओ फॉर ऑपरेशन। आपका ऑपरेशन, आपकी चीड़फाड़ हो जाएगी प्यार में, आप काट दिए जाओगे, आपका फेफड़ा, आपका गुर्दा, आपका कलेजा, आपकी किडनी, आपका लीवर निकाल लिया जाएगा। यह भी प्यार का मतलब होता है। अब आपका प्यार है कैसा, किससे प्यार है, किससे मोहब्बत है आपको? आप जरा उस मोहब्बत को तौलिए, आकिए, समझिए, मेजर करिए। उस मोहब्बत को समझना होगा कि किस तरीके की मोहब्बत है। ये मोहब्बत मुझे डुबो रही है या मोहब्बत मुझे तैरना सिखा रही है? ये मोहब्बत मुझे लोड्स दे रही है या मुझे लवली सी फीलिंग दे रही है? कैसी है मेरी मोहब्बत, कैसी है मेरी आरज़ू, कैसा है मेरा प्यार? ऑपरेशन हो जाएगा। आपके अपोजिट में जो होगा वो बहुत खुश हो सकता है, बहुत गमगीन हो सकता है, बहुत रंगीन हो सकता है, बहुत हसीन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। वी फॉर वास्ट, बहुत ज्यादा। ई फॉर एनर्जी, एनर्जी दे सकता है प्यार, और यही प्यार एनर्जी लेस बना सकता है, यही प्यार सब कुछ कर सकता है। आपके हिसाब से प्यार का फुल फॉर्म क्या हो सकता है? आपके हिसाब से प्यार का फुल फॉर्म क्या हो सकता है? आप ए से B C D E F G H I J K L Z तक जाइए और हर एक लेटर का फुल फॉर्म अपने अकॉर्डिंग प्यार का मतलब निकालिए। A for always, B for, B for क्या हो सकता है? बी फॉर क्या हो सकता है? बोरिंग हो सकता है क्या? सी फॉर क्राइम हो सकता है क्या? डी फॉर डेथ, मौत हो सकती है क्या? ई फॉर एजुकेशन, एक सीख हो सकती है क्या? एफ फॉर फालतू की बकवास हो सकती है क्या प्यार में? जी फॉर ग्रूम, दूल्हा बना सकती है प्यार में।
जी फॉर गोविंदा गोविंदा बना सकती है। जी फॉर गुरु ग्रोथ विकास करा सकती है, आगे बढ़ा सकती है। जी फॉर ग्रोथ क्या विकास करा सकते है? प्यार क्या है? ए से जेड तक आप अपने प्यार का एक डेफिनेशन दीजिए, आप अपने प्यार का एक परिचय दीजिए, प्यार को समझाइए, हर एक लेटर का 26 लेटर का फुल फॉर्म लिखिए और आपके अकॉर्डिंग प्यार बताइए कि what is love according to you, आपके अकॉर्डिंग प्यार क्या है। ये Love जो लिया गया है वो ओल्ड इंग्लिश लुफू से लिया गया है। लुफू का मतलब मोहब्बत। लुफू जापानीज में बोलते हैं आए, स्पेनिश में बोलते हैं आमर, इटली में बोलते हैं आमर, अरबिक में बोलते हैं हैब। हैब, मैं आपसे हैब करते हैं अभी भी, इसीलिए बोलते हैं ना हैबीबी, हैब करते हैं, लुफू करते हैं, आमर करते हैं, आई करता है, प्रेम करता है, प्रीत करता है, गीत करता है, कुछ भी करता है, प्यार करता है, प्यार करता है। You have to understand that. You got this point, you getting my points. What you need to do, आपको क्या करने की जरूरत है, आप अपने फुल फॉर्म्स निकालिए, आप according to you what is the definition of love. लेकिन Love, Love क्या देता है? Love एक सिक्योरिटी देता है, Love, Love एक इमोशन देता है, Love एक फीलिंग देता है, Love एक अटैचमेंट देता है, Love, Love एक हेल्प करता है, Love आपको एक बॉन्ड देता है, प्यार आपको विश्वास देता है, प्यार आपको जीने की कला सिखाता है, प्यार आपको जिंदगी देता है। बट आपका प्यार कैसा है यह मायने रखता है। मां ना होती तो मैं ना होता, मां ना होती तो मैं ना होता, पिता ना होता तो मैं बड़ा ना होता, बहनों ने यूं खाना ना खिलाया होता तो आज मेरी बॉडी पतली दुबली एकदम अनारकली की तरह होती। प्यार है ना। मेरे टीचर मेरे गुरु ने पढ़ाया ना होता तो आज मैं यहां ना होता। प्यार है ना। आज देशवासियों ने जो देश के लिए क्रांति की, उन्होंने देश को आजाद न करवाया होता तो आज देश गुलाम होता। प्यार था ना। किताबों को लिखने वाले किताबों के प्रेमी ने किताबें ना लिखी होती तो आज किताबों की ज्ञान की रोशनी से हम पूरी तरीके से उजागर न होते। प्यार था ना, प्यार है ना। प्यार न होता तो ये खुदा भगवान जो बारिश करता है, बारिश की बूंदों को खेतों में लहलहाता है, धान गेहूं सरसों लहलहा उठते हैं। प्यार है ना। अपने बंदों के लिए, अपने पुजारियों के लिए, अपने भक्तों के लिए ऊपर वाला भी प्यार बौछार करता है। प्यार है ना। प्यार ना होता तो यूं ही हम हॉस्पिटल में लेट के अपनी कलाई अपने हाथ को आगे न करते और बोलते नहीं कि हमारी, हमारे जिस्म से खून निकाल के इनके जिस्म में डाल दो। प्यार है ना। प्यार ना होता तो हम अपनी एक किडनी किसी को देते नहीं। प्यार ना होता तो हम रक्तदान नहीं करते, हम नेत्रदान नहीं करते, हम अपने बॉडी के पार्ट्स को डोनेट नहीं करते। प्यार है ना।
प्यार ना हो अपने काम से तो काम से विश्वास उठ जाता है। प्यार ना हो माँ से तो माँ की ममता चली जाती है। प्यार ना हो जिंदगी से तो लोग आत्महत्या कर बैठते हैं। प्यार ना हो अगर किसी चीज से तो उस चीज में आप कभी माहिर नहीं बन सकते। प्यार जगाना होगा ना, प्यार। आइए अब क्लास में आते हैं। ये हो गई इमोशनल बातें। प्यार कहीं ना कहीं कभी-कभी लोगों को अटैचमेंट होता है तो लोग समझते हैं प्यार हो गया, वो अटैचमेंट है। अफेक्शन हुआ तो लोग समझते हैं प्यार हो गया, वो प्यार नहीं। लोगों को लगता है कि चलो फीलिंग किसी के लिए थोड़ा सा जागी, प्यार हो गया, प्यार नहीं है। कोई अच्छा ब्यूटीफुल हैंडसम लग गया, प्यार हो गया, प्यार नहीं। प्यार एक, एक ऐसी, एक ऐसी फीलिंग है ना जहां पे आप इनकम्प्लीट महसूस करो उस इंसान के बिना, जहां पे उसको एक सुई भी चुभ जाए ना तो आपको पूरे बदन में दर्द हो जाए, जहां पे अगर वो हॉस्पिटल में जाए तो आपको अपनी मौत सामने दिखाई दे, जहां पे आप अपना सब कुछ खो कर भी आपको महसूस ना हो कि मैंने कुछ खोया है, वो है मोहब्बत ना। प्यार का मतलब है, प्यार का मतलब है true love. What is true love? एक सच्चे प्यार का मतलब क्या है कि जब वो आपके साथ हो तो आप पूरे हो, वो ना हो तो आप अधूरे हो। माँ के आंचल से जब हम पल्लू से लिपटते थे तो कैसा लगता था, कंप्लीट सा लगता था उस बचपन में। जब हम वही बच्चा जवान हो जाता है तो माँ के उस प्यार को भूल जाता है। माँ का प्यार की तब ज़रूरत नहीं होती क्योंकि अब वो 20 साल का हो गया, अब उसे दुनिया का प्यार मिलने लगा है उस वक्त। लेकिन जब उस वक्त सोचिए कि जब वो बच्चा था तो सिर्फ और सिर्फ अपने, अपनी परछाई, अपने प्यार को, अपनी मोहब्बत को, अपनी आशिकी को माँ के साथ देखता था, पिता के साथ देखता था। वो कहते हैं ना कि माँ दुनिया में देखा है आशिक कई, पर तुझसे खूबसूरत कोई सनम नहीं है। महबूबा की बाहों में मरना चाहते हैं बहुत से लोग, पर तेरे आंचल से प्यारा कोई कफन नहीं है। तो True Love है। True Love में आप ए उस इंसान के अलावा किसी इंसान को नहीं देख सकते, उस इंसान के अलावा आप उस इंसान को रिप्लेस नहीं कर सकते, उस इंसान की जगह आप किसी ज-, इंसान को नहीं दे सकते। True Love का मतलब यह है, माँ की ममता किसी और को नहीं दे सकते, लेकिन उस माँ से जुदा हो जाए कई सालों के लिए तो प्यार भटक जाता है, प्यार डाइवर्ट हो जाता है, लेकिन माँ की ममता कैसे मरेगी। अब सबसे, <clears throat> सबसे पहले हम प्यार को समझते हैं, प्यार है क्या? प्यार का मतलब आपको समझ में आ गया, एक अटैचमेंट, एक कनेक्शन, एक Love, एक सेक्रीफाइसेस, एक इंटीमेसी, एक जो है कि टेंडेंसी, एक जो है कि टेंडरनेस, एक मॉड्यूलेशन, जो भी आपका है एक्चुअली कनेक्शन, Love है वो। लेकिन Love आया कहां से? Love आया कब? अरे Love तब से आया जब ये दुनिया बनी है। आदम बाबा हव्वा माई आए थे, प्यार था। मनु स्पर्धा आए थे, मनु स्मृति, मनु स्पर्धा, मनु और श्रद्धा आए थे, प्यार था। एडम और ईव आए थे, प्यार था। उनके बीच में भी प्यार था। तो दुनिया जब से है तब से प्यार है, कनेक्शन, एक इंसानियत, एक अटैचमेंट, एक फीलिंग है। और आज हम सबसे पहले बात करते हैं Types of Love, प्यार कितने तरीके का होता है। सबसे पहले एक प्यार है लुडुस।
अब ये लुडुस क्या है? फुस। लुडुस का मतलब है जब आप प्यार सिर्फ और सिर्फ प्लेफुल प्यार करते हैं, सामने वाले से सिर्फ फ्लर्ट वाला प्यार करते हैं, आओ सनम जाओ सनम और बाद में मुस्कुराओ सनम, ऐसे प्यार को हम बोलते हैं लुडुस। खुश खुश, तो ऐसे प्यार को क्या बोलते हैं? लुडुस। मतलब वो फ्लर्ट करने वाला, ये लड़की वो लड़की, ऐसा लड़का वैसा लड़का, ठीक है मस्ती कर रहा हूँ, चलो। दूसरा प्यार है फीलिया। ये फीलिया का मतलब जो है ये है फ्रेंडशिप Love, जिसको आप जानते हैं, जिससे आपसे दोस्ती है, जो आपसे फैमिलियर है थोड़ा, उसके लिए जो आपका एक, एक Love होता है, एक अफेक्शन होता है कि मैं उसके लिए कुछ भी कर दूंगा, मेरा दोस्त है, मैं जो है कि उसको कुछ भी, मैं उसके लिए खड़ा हूं दिन रात, इस ऐसे Love को फीलिया बोलते हैं। तीसरा Love आपको स्टोरेज। स्टोरेज मतलब होता है फैमिली Love, पेरेंट्स, भाई बहन का, अम्मी अब्बू का, मम्मी पापा का, ऐसे प्यार को बोलते हैं स्टोरेज Love. मतलब ये बहुत ही तगड़ा होता है क्योंकि ये खून का रिश्ता होता है, बहुत गहरा होता है, खून का रिश्ता होता है, इसमें ऑब्सेशन नहीं होता, इसमें रियल वाली अंदर से फीलिंग आती है कि मेरी माँ है, मेरे पिता है, मेरे भाई है, मेरे बहन। चौथा आपका है इरोज। इरोज मतलब रोमांटिक Love, जहां पे आपको सामने वाले के साथ घूमने का मन करे, उससे गले मिलने का मन करे, उसको किस करने का मन करे, रोमांटिक रोमांस हो एक अपोजिट जेंडर के साथ, ऐसे Love को हम बोलते हैं इरोज Love. पांचवा पॉइंट अगैप। अगैप का मतलब होता है जब आपका Love ह्यूमैनिटी, इंसानियत के लिए हो, जहां पे आपकी सेल्फिश डिजायर कुछ ना हो, ऐसे प्यार को बोलते हैं अगैप। और छठा पॉइंट है प्रैग्मा। प्रैग्मा का मतलब होता है मैच्योर Love, जो आपका टाइम से बढ़ता जाए। आपने किसी से शादी की, एक महीना निकला, दो महीना, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच, उसके बाद अपनी महबूबा से, अपनी वाइफ से, अपने हस्बैंड से इतना गहरी मोहब्बत हो जाती है कि आपको लगता है अरे यार क्या मोहब्बत हो गई है, मैं तो इसको बहुत मानने लगा हूं, बहुत जानने लगा हूं। और इस तरीके के Love को प्रैग्मा मैच्योर Love बोलते हैं। सेवेंथ पॉइंट, सेवेंथ पॉइंट है मैनिया। और मैनिया का मतलब होता है ऑब्सेसिव Love. ऑब्सेसिव का मतलब जब आपका खून एकदम खौले, मैं इसको हासिल करके रहूंगा, बसंती काजल यहाँ सिर्फ हथियार छोड़े चलाना नहीं भूले, अगर चौखट पे बारात आई थी डोली की जगह उसकी अर्थी उठेगी, अरे तेरी काट डालूंगा, मार डालूंगा, ऐसे लगो लेके भाग जाऊंगा, तेरे पिता क्या करेंगे, चल भाग मुन्नी, ऐसे इस तरीके के प्यार को बोलते हैं मैनिया, सनक वाला Love, पागलपन।
पागलपन, होशो हवास खो बैठना, कंट्रोल करना अपने आप को, कभी ये चीज मत करना। भाग करके शादी करने को बोलते हैं इलॉप। इलॉप मतलब भाग कर शादी करना। कभी ये चीज मत अपनाइए लाइफ में, ये अपने दिमाग पे, अपने जहन पे ये चीज सवार मत होने दीजिए। प्यार मोहब्बत चलिए चलता रहता है लाइफ में, वो भी ना करें, अपनी जिंदगी को बचाएं। लेकिन अगर चलो कभी हाल बेहाल में हो जाता है तो ये मैनिया सवार ना होने पाए, नहीं तो फिर आपकी टोटल परतें, टोटल परत पे आपके परत लग जाएगी दिमागों पे और आप कोई फैसला नहीं ले पाओगे। तो प्लीज इससे बचें, पूरा कंट्रोल करें, खून को गर्म ना होने। आठवां पॉइंट है फैलोटिया। फैलोटिया मतलब होता है self love, right? Self love. जब आप अपने आप से मोहब्बत करें, अपने आप को देखें तो आपको लगे कि मैं कंप्लीट हूं, पूरा हूं, मुकम्मल हूं। अपने आप से मोहब्बत करें, अपने काम से मोहब्बत करें, अपने जिस्म, अपने बॉडी से मोहब्बत करें, अपनी आत्मा से मोहब्बत करें, अपने हर चीज़ से मोहब्बत करें, अपने आप से एक लगाव हो, एक पसंद हो, एक मोहब्बत हो, एक जुनून हो, अपने आप को लेके, अपने आप को लेके कहीं ना कहीं आप जो है कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्ट, बहुत ज़्यादा सकारात्मक, बहुत ज़्यादा जो है कि अच्छा महसूस करें, ऐसे प्यार को बोलते हैं फिलौटिया। और मैं मानता हूँ पर्सनली कि philautia is very important, philautia बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Philautia philautia is a very important love because it is all about self love. क्योंकि खुद से मोहब्बत, खुद को खुद से खुद मोहब्बत नहीं दे पाओगे तो दूसरों को क्या खाक दोगे मोहब्बत। तो इसलिए आपको बिल्कुल इस चीज़ को समझना है, you need to keep in your mind कि आपको फिलौटिया फॉलो करना है। तो Love को आप डिफिनेशन कुछ भी दे सकते हैं, लेकिन Love को एडिक्शन मत दे बनने दीजिए, एक आदत मत बनने दीजिए, एक पागलपन मत बनने दीजिए, दिमाग पे जहन पे सवार मत होने दीजिए। आप अंधे मत बनिए, आप गूंगे मत बनिए, आप बहरे मत बनिए, आप समझदार बनिए। मोहब्बत को समझिए, मोहब्बत के इत्मीनान को समझिए, मोहब्बत के अटैचमेंट को समझिए, मोहब्बत के डिफिनेशन को समझिए, मोहब्बत के कनेक्शंस को समझिए, और जिससे भी मोहब्बत करिए उसको पागल कर दीजिए। आपकी याद में पागल हो जाए वो इंसान, ऐसी मोहब्बत करिए कि ऐसा मोहब्बत सब करिए माहौल ना कि आपके लिए लोग मोहब्बत में आपके दीवाने हो जाए। ऐसी मोहब्बत पैदा कर दीजिए, ऐसी मोहब्बत, ऐसी पर्सनालिटी पैदा कर दीजिए कि लोग बस आपसे मोहब्बत करने के लिए, बेपनाह मोहब्बत करने के लिए पागल से हो जाए। लेकिन ये वाला पागल नहीं, इस पागलपन से बचेगा। तो मुझे उम्मीद है कि ये आपको टॉपिक बहुत प्यार से, बहुत मोहब्बत से समझ में आया होगा ये मोहब्बत के बारे में। तो आइए हम सब आपस में हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सब मोहब्बत करते हैं, हर देश से मोहब्बत करते हैं, लड़ाई झगड़े को मारते हैं, अपने अंदर के जेलसी जलन को मारते हैं और सबसे दिल खोल कर बेपनाह मोहब्बत करते हैं। जय हिंद, जय भारत, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, नमस्कार, थैंक यू।